नमस्कार, मैं क्वाटी सिंह कुशवाहा, आप देख रहे हैं Bharat Focus News.
Uttar Pradesh के मुजफ्फरनगर जनपद की मीरापुर विधानसभा क्षेत्र स्थित बीआईटी कॉलेज में गुरुवार को सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुँचे थे, जहाँ पर उन्होंने रोज़गार मेले का शुभारंभ करते हुए करोड़ों रुपए की योजनाओं का शिलान्यास भी किया। इस दौरान कार्यक्रम में बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी और लोकदल कार्यकर्ता नेताओं के साथ साथ जनपद के विभिन्न स्कूलों से आए ग्रेजुएशन पास छात्र छात्राओं ने भी हिस्सा लिया था, जिन्हें मुख्य मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मंच से लैपटॉप और मोबाइल फ़ोन भी वितरित किए। आपको बता दें कि मीरापुर विधानसभा में हुए आज के इस कार्यक्रम को मीरापुर में होने वाले उपचुनाव के मद्देनजर भी देखा जा रहा है, क्योंकि सीएम योगी ने यहां पर एक जनसभा को संबोधित करते कई बार जनपद में हुए दंगे के साथ साथ कैराना और कांधला के प्लान का भी ज़िक्र किया है, जो खासा चर्चाओं में रहा। साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने भाषण में बहू बेटियों की सुरक्षा पर बोलते हुए कहा कि बेटियों के साथ कोई खिलवाड़ करेगा तो उसका किसी भी चौराहे पर यमराज इंतजार करेगा। सीएम योगी की माने तो दो लाख नौजवानों को नौकरी देने की शुरुआत तेईस, चौबीस और पच्चीस अगस्त को पुलिस भर्ती करने जा रहे हैं। मैं आप सभी नौजवानों से कहूँगा, इस भर्ती की प्रक्रिया में भाग लीजिए। कोई माई का लाल आपकी योग्यता पर सवाल नहीं खड़ा कर सकता है। जो ऐसा करेगा उसकी संपत्ति जब्त करेंगे और उस संपत्ति को गरीबों में बांटने का काम करेंगे। याद करिए, यह वही मुजफ्फरनगर है जो पहले दंगों से जूझ रहा था। मुजफ्फरनगर को आज जो पहचान मिल रही है, उसके लिए सुरक्षा और नौजवानों को रोज़गार चाहिए। आज दंगे नहीं बल्कि मुजफ्फरनगर के गुड़ की मिठास मिल रही है। हम विकास और सुरक्षा का वादा लेकर आए हैं। समाजवादी पार्टी का मॉरल वही है जो पहले मुजफ्फरनगर और अब कन्नौज में देखा। अयोध्या में एक बेटी के साथ उनका नेता कैसे व्यवहार करता है, यह लोग दुष्कर्मियों के साथ खड़े होते दिखाई देते हैं। बेटी भी सुरक्षित रहेगी और व्यापारी का सम्मान भी सुरक्षित रहेगा। कोई आँच नहीं आने दी जाएगी। बेटी के साथ कोई खिलवाड़ करेगा तो उसका किसी भी चौराहे पर यमराज इंतजार करेगा। कॉमनवेल्थ गेम में मेडल जीतने वाली पारुल चौधरी को हमने डिप्टी एसपी की डायरेक्ट नौकरी दी है। हमने यहाँ एक मिनी स्टेडियम भी देने का काम किया है। जो खिलाड़ी देश के लिए मेडल जीतेगा उसके लिए उत्तर प्रदेश में सरकारी नौकरी इंतजार कर रही होगी। 500 खिलाड़ियों को हमने अब तक सरकारी नौकरी दी है। उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा भाग्यशाली है क्योंकि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक युवा हैं। मोरना शुगर मिल के विस्तार के लिए धनराशि उपलब्ध करा रहे हैं। कैराना से पलायन हो रहा था। पहले उत्तर प्रदेश में कोई आना नहीं चाहता था। यह लोग फिर से दंगों के आग में झोंकने का काम करना चाहते हैं।
आज उद्योग उत्तर प्रदेश में आ रहे हैं। मैं आपको कई बातों से आगाह करने के लिए भी आया हूं। और जब किसी बेटी की सुरक्षा पर सवाल आएगा तो यह दुष्कर्मियों के साथ खड़े नजर आएंगे। इन लोगों से सावधान रहो, यह लोग आपको जाति के नाम पर बांटेंगे।